नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि भारत में महिलाओं की स्थिति कैसी है। ये बात क्यों उठी? देखिए, अभी हाल ही में भारत ने अपनी आज़ादी का एक अमृत महोत्सव हमने जो बनाया, यानी कि हमने 75 साल कंप्लीट कर लिया आज़ादी के। उन 75 सालों में भारत ने कितनी ज़्यादा प्रगति की है, कितना ज़्यादा डेवलपमेंट किया है, खासकर अगर मैं बात करूं वुमेन के स्टेटस को इम्प्रूवमेंट करने में, मतलब कि महिलाओं के पास education कितनी है हो पाई, महिलाओं की हेल्थ में कितना सुधार हो पाया, मोर्टेलिटी रेट में हमने कितना इंप्रूवमेंट किया, सेक्स रेशो जो है उसमें कितना इंप्रूवमेंट किया, या फिर education कैसी है महिलाओं के पास, वर्क अपॉर्चुनिटी कैसी है, डिसीजन मेकिंग के अंदर महिलाओं का कितना रोल है, महिलाओं के पास प्रॉपर्टी कितनी है, ये तमाम जो फैक्टर हैं वो ये बताते हैं कि भाई महिलाएं जो हैं उनका स्टेटस कितना इंप्रूवमेंट हुआ है कि नहीं हुआ है, या फिर नहीं हुआ है तो क्या क्या जरूरत है इन स्टेटस को इंप्रूवमेंट करने की। तो इन तमाम बातों को हम इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो के पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, एक society है, उस society में किसी भी मेंबर का, किसी भी इंडिविजुअल मेंबर का, चाहे वो महिला हो चाहे वो पुरुष हो, मैं दोनों की बात करता हूं, तो उस society में उस मेंबर का स्टेटस कैसा है ये कैसे जान पाएंगे, उसके पास वर्क अपॉर्चुनिटी कैसी है, या फिर हम बात करें उसके पास political participation, level of education कैसा है, या फिर अगर मैं बात करता हूं उसके पास हेल्थ कैसी है, representation in decision making bodies, उसका रिप्रेजेंटेशन कितना है, जो डिसीजन लेते हैं, डिसीजन बनाते हैं, लॉ मेकिंग बॉडीज होती हैं, या फिर access to property, उनके पास प्रॉपर्टी कैसे है। ये कुछ एक indicators हैं जो स्टेटस बताते हैं किसी भी मेंबर का society के अंदर। लेकिन ये जो सारे फैक्टर हैं, not all members of society, especially women की अगर मैं बात करूं, have equal access to the factor which constitute these indicator of status. मतलब कि ये सारे फैक्टर्स या फिर जो सारे मेंबर्स हैं society में, वो हर एक को तो नहीं मिल पा रहे हैं, यानी हर मेंबर इसके अंदर नहीं आ पा रहा है। खासकर महिलाओं की बात करें, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूं, अभी आपको सारी चीजें को धीरे धीरे मैं आपको समझा दूंगा। एक बात आती है हमारे देश में, बार बार ये लगता है Patriarchal society है, Patriarchal society है, यानी पितृसत्तात्मक हमारे देश के अंदर जो चीजें चलती हैं वो ऐसे चलती हैं। इसका क्या मतलब होता है? पेट्रियार्कल यानी पितृसत्तात्मक जो सोच है उसका मतलब ये होता है कि पुरुषों को आगे रखा जाता है, पुरुषों को डिसीजन मेकिंग में आगे रखा जाता है, वर्क अपॉर्चुनिटी उनके पास ज्यादा होती है, महत्व जो है वो पुरुषों को ज्यादा दिया जाता है एज कंपेयर टू महिलाओं को। तो Patriarchal society एक एक डेफिनेशन हो जाती है ऐसे। अब हम ये समझेंगे कि भारत के अंदर जहां पर ऑलमोस्ट हाफ सिटीजन है, मतलब कि जनसंख्या के मामले में 48% प्लस जनसंख्या है महिलाओं की, आज वो महिलाएं अपने freedom के लिए, अपनी dignity के लिए, अपनी equality के लिए, अपने representation के लिए कैसे वो फाइट कर रही हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं हमारे संविधान से शुरुआत करेंगे। संविधान में कहाँ लिखा हुआ है महिलाओं के लिए कुछ बातें हैं, बेशक हैं। हमारे संविधान के अंदर सबसे एक पवित्र जो बात यहाँ पर लिखी गई है उसको कहा जाता है प्रिंसिपल ऑफ जेंडर equality, वो संविधान में लिखी गई है। यानी कि जाति यानी लिंग के आधार पर, जेंडर के आधार पर कोई भेदभाव नहीं होगा। The constitution not only guarantee equality to women, जो हमारा संविधान है वो जो महिलाएं हैं उनको केवल equality ही नहीं but also provides the state, जो भारत है, जो देश है, वो ऐसे काम करेगा कि वो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन लेके आएगा in favour of women. Positive positive discrimination क्या होता है? पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन ये होता है कि जो women की जो स्थिति है ऑब्वियसली खराब ही रही है, हम नहीं कह सकते कि बहुत अच्छी रही है, तो women की जो स्थिति उसको इंप्रूवमेंट करने के लिए उनको कुछ एडवांटेज दिए जाएंगे। जैसे कि आप देखते हैं एग्जाम होता है तो एग्जाम में women की कट ऑफ अलग रखी जाती है, या फिर कोई भी फॉर्म फिल करना होता है तो women के लिए वहां पर फीस माफ कर दी जाती है। तो ये तमाम बातें जो है वो वहां पर की जाएंगी। या फिर representation है जो हम बात करते हैं पंचायत के अंदर या फिर पार्लियामेंट के अंदर, वहां पर women का representation या फिर कहीं की रिजर्व जो है वो सीटें उनके लिए रखी जाएंगी, women के लिए रिजर्व सीटें education के अंदर भी रखी जाएंगी। ये तमाम जो है वो पॉजिटिव डिस्क्रिमिनेशन के अंदर आती हैं। तो वो सब चीजें की जाएंगी ताकि जो women की जो स्थिति है वो वो सोशियो इकोनॉमिक हो, पॉलिटिकल डिसएडवांटेज, इन सब चीजों में इंप्रूवमेंट हो सके। Women के fundamental right not to be discriminated on the ground of sex, article 15 में आते हैं कि भैया सेक्स के आधार पर कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगा। इसके अलावा equal protection under the law, article 14 भी ये बात करता है कि सभी सभी व्यक्तियों को जो भारत के अंदर हैं उनको आर्टिकल 14 के तहत इक्वल समझा जाएगा कानून के समक्ष। It also imposes fundamental duty on every citizen, मतलब हमारा जो संविधान है वो ये बताता है कि हर एक नागरिक की ये फंडामेंटल ड्यूटी है कि वो ऐसी कोई भी प्रैक्टिस कर रहे हैं, ऐसा भी कोई भी ऐसा काम कर रहे हैं जो women की dignity को प्रभावित करता है, उसको नीचा दिखाता है कि उस तो उसे उस काम को छोड़ देना चाहिए। ये तमाम बातें आती हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं कि हमारे देश में जो women है उन्होंने कितना अचीवमेंट कर लिया कि जो एक ऐसी सोच थी, ऐसी स्टीरियोटाइप सोच थी कि जो महिलाएं हैं वो सिर्फ घर पर रहकर ही काम करेंगी, तो इस सोच को जो तोड़ा गया है या फिर जो सपने हैं वो महिलाओं के द्वारा पूरे किए गए हैं जो दूसरों को इंस्पायर करते हैं, उनके बारे में एक बार बात कर लेते हैं।
सबसे पहले हम बात करते हैं सोशल एक्टिविस्ट सिंधुताई सपकाल। अगर आप इनके बारे में सर्च करते हैं यूट्यूब में तो आपको गूज़बम्प आ जाएंगे, इतनी ज्यादा मोटिवेशनल इनकी कहानी है। आप देखिए, आप सुनिए। पद्मश्री मिला इनको 2021 के अलावा। इसके अलावा एनवायरमेंटलिस्ट हैं तुलसी गौड़ा, आप इनकी एज देखिए, इनका काम देखिए, इनको इंसाइक्लोपीडिया ऑफ फॉरेस्ट कहा जाता है, इनको भी पद्मश्री 2021 में मिला। डिफेंस सेक्टर के अंदर हम बात करूं, अवनी चतुर्वेदी हैं, भारत की पहली महिला जिन्होंने सोलो फाइटर एयरक्राफ्ट फ्लाई किया, मिग 21 बेसन। स्पोर्ट्स के अंदर हम बात करें, मैरी कॉम आती हैं, फर्स्ट महिला है हमारे देश में जिन्होंने मेडल जीता बॉक्सिंग के अंदर ओलंपिक में। पीवी सिंधु आती हैं, पहली महिला भारत की जिन्होंने ओलंपिक में 2 मेडल जीते, ब्रॉन्ज जीता उन्होंने टोक्यो के अंदर, सिल्वर जीता उन्होंने रियो 2016 के अंदर। Indian women क्रिकेट टीम जो है वो फाइनल नहीं है कॉमनवेल्थ गेम 2022 ये जो हुआ है। इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन के अंदर हम बात करें, गीता गोपीनाथ है, first woman chief economist at the IMF यानी इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड के अंदर वो चीफ इकोनॉमिस्ट हैं। स्पेस टेक्नोलॉजी के अंदर हम बात करें, टेसी थॉमस हैं, मिसाइल वुमेन कहा जाता है भारत का, अग्नि 5 मिसाइल प्रोजेक्ट है इनके पास। एजुकेशन के अंदर हम बात करें, शकुंतला देवी, इनके ऊपर तो मूवी बन चुकी है, गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड इनको दिया गया है फास्टेस्ट, फास्टेस्ट ह्यूमन कंप्यूटेशन के अंदर। शनन ढाका ए I R one आया था, ऑल इंडिया रैंक 1 आया था इनका, एनडीए, एनडीए यानी national defence academy entrance examination हुआ था उसके अंदर। और अभी 2021 के अंदर UPSC सिविल सर्विस हुआ था, जिसमें टॉप 3 अगर आप देखते हैं रैंक में तो वुमेन यानी फीमेल निकल कर आती हैं वहां पे। तो इतना ज्यादा अचीवमेंट वुमेन के द्वारा किया गया है, तो ये दिखाता है कि महिलाएं अगर सपने देखती हैं तो वो अपने सपनाओं, अपने सपनों और अपने गोलों को वो पूरा कर सकती हैं। ये स्टीरियोटाइप जो सोच है, जेंडर स्टीरियोटाइप सोच है, उसको इन्होंने तोड़ा है। अब क्या-क्या प्रॉब्लम्स हैं, ऑब्वियसली अचीवमेंट किया गया है लेकिन प्रॉब्लम्स भी तो हैं भारत के अंदर वुमेन को लेकर, बेशक है। Gap in male female literacy rate यानी साक्षरता दर में बहुत ज्यादा डिफरेंस आता है हमारे देश में वुमेन और महिला, मेल्स को लेकर। जहां पर मेल के पास ज्यादा एजुकेशन है, फीमेल के पास उतनी एजुकेशन नहीं है। बावजूद इसके गवर्नमेंट ने इतने ज्यादा एफर्ट्स किए हुए हैं या फिर इतनी ज्यादा स्कीम्स चलाई गई हैं, लेकिन इन सब स्कीम्स के बावजूद भी जो लिटरेसी रेट है वुमेन का भारत के अंदर बहुत ज्यादा निराशाजनक है। खासकर रूरल जो एरिया है यानी गाँवों में जो जो गाँवों में अगर मैं बात करूं महिलाओं का, वहां पर तो बहुत ज्यादा पुअर है। स्कूल जो हैं वो गाँवों में, रूरल इंडिया में बहुत ज़्यादा दूरी पर होते हैं, जिसके कारण एक एक जो डर है वुमेन की, जो सेफ्टी है वो अनसेफ है वहाँ पर, तो सेफ्टी को लेकर बहुत ज़्यादा इशू वहाँ पर क्रिएट हो जाते हैं, जिसको चलते वुमेन को वहाँ पर नहीं भेजा जाता है। एजुकेशन में हम समझते हैं कि वहाँ पर बाधा आ जाती है वुमेन को लेकर। इसके अलावा जो ट्रेडिशनल प्रैक्टिसेस हैं जैसे कि फीमेल इन्फेंटिसाइड, भ्रूण हत्या हो जाती है, दहेज हो जाता है, अर्ली मैरिज, ये सारे जो फैक्टर हैं वो और ज़्यादा कंट्रीब्यूशन निभा मतलब कंट्रीब्यूशन करते हैं वुमेन की एजुकेशन के अंदर, मतलब कि उसको हैम्पर करने के अंदर।
तो ये सारे फैक्टर्स हैं। रोल ऑफ स्टीरियोटाइप, स्टीरियोटाइप एक सो सोच आती है कि महिलाएं जो घर में रहकर ही काम करेंगी, पुरुष जो है वो बाहर रहकर काम करेंगे। ये एक जो सोच है महिलाओं को आगे बढ़ने से रोकती है, उनको वहां पर डिस्क्रिमिनेशन उनके प्रति वहां पर आता है। खासकर एक जो सोच यहाँ पर हमारे सामने आ जाता है कि वुमेन जो है वो लेस रिलायबल है एज वर्कर, क्योंकि उनको बच्चे पालने हैं तो उनके ऊपर ज़्यादा यकीन नहीं किया जाता। डिफ्रेंशिएशन इन सोशलाइजेशन प्रोसेस, मतलब कि एक हमारी जो सोच हम देखने को मिलती है समाज में वो ये कि महिलाओं को कैसे रहना चाहिए, उन्हें आराम से बात करनी चाहिए, उनकी आवाज़ ज़्यादा तेज नहीं होना चाहिए, उन्हें सही ढंग से बैठना चाहिए, सही ढंग से उनको चलना चाहिए, सही ढंग से उनको बात करनी चाहिए, उनका बिहेव बहुत सही ढंग से होना चाहिए। लेकिन अगर वहीं अगर पुरुषों की बात करें तो वो तेज होंगे, वो लाउड होंगे, वो जैसे बिहेव करें क्योंकि वो उनकी इच्छा है, वो उनके अकॉर्डिंग वो बिहेव कर सकते हैं। तो एक डिफ्रेंशिएशन आता है सोशलाइजेशन के अंदर। इसके अलावा representation of women in legislature, parliament के अंदर वुमेन का रिप्रेजेंटेशन बहुत कम है। कैसे कह सकते हैं? क्योंकि एक रिपोर्ट आई थी, उस रिपोर्ट में inter parliamentary union and UN women, इस रिपोर्ट में बोला गया भारत के अंदर जो पार्लियामेंट के अंदर फीमेल रिप्रेजेंटेशन है उसकी अगर रैंक के अकॉर्डिंग बात करें तो 193 कंट्रीज के अंदर भारत का रैंक 148 आता है। 33% रिजर्वेशन वुमेन के लिए रखा गया था पार्लियामेंट में जो सीट है उनके लिए, लेकिन चार बार वो बिल पेश किए जाने के बावजूद भी वो पास नहीं हो पाया। सेफ्टी कंसर्न की अगर हम बात करें तो महिलाओं की सेफ्टी कंसर्न के अंदर भी बहुत ज़्यादा चिंताजनक है। थ्रेट जो आते हैं, फॉर एग्जाम्पल फेटिसाइड्स यानी भ्रूण हत्या, domestic violence, rape, trafficking, forced prostitution, honour killing, sexual harassment at work place, ये तमाम फैक्टर तो हैं ही हैं। इसके अलावा ऑनलाइन अगर मैं बात करूं, जैसे डिजिटलाइजेशन हो चुका है तो वहां पर भी कैसे महिलाओं को टारगेट किया जाता है। आप देखिए उनको रेप थ्रेट आते हैं, उनको मारने की धमकी आती हैं, उनको कितने भद्दे भद्दे मैसेज आते हैं, तो उनको उन सब चीज़ों का भी सामना करना पड़ता है। एक पीरियड पॉवर्टी है, lack of access to sanitary product, menstrual education, मतलब जो मासिक जो धर्म आता है महिलाओं में, उनकी एजुकेशन नहीं है महिलाओं के पास। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये एक आंकड़ा है यूनिसेफ का। उस आंकड़े में बोला गया है, 2011 में एक स्टडी हुई थी, उसमें बोला गया था कि केवल 13% महिलाएं जो, जो गर्ल्स हैं, जो लड़कियां हैं भारत के अंदर, उनको ही पता होता है कि उनकी फर्स्ट जो मासिक धर्म होता है उनके बारे में एजुकेशन उनको दी हुई थी, सिर्फ 13%। एक इसके अलावा ग्लास सीलिंग, मतलब कि वुमेन जो होती हैं भारत के अंदर, या फिर मैं बात करूं पूरे वर्ल्ड में, तो उनको अपने प्रमोशन के टाइम में बहुत ज्यादा दिक्कतें आती हैं। इवन प्रमोशन कर दिया जाता है, उनकी सैलरी में बहुत ज्यादा दिक्कत आती है, उनकी सैलरी इंक्रीज नहीं की जाती है। इसके अलावा भारत में वुमेन को ध्यान में रखते हुए एम्पावरमेंट के लिए क्या-क्या स्कीम चलाई गई हैं, ऑब्वियसली बहुत सारी स्कीम चलाई गई हैं। बेटी पढ़ाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम है, उज्ज्वल योजना, स्वधर गृह, या फिर प्रधानमंत्री मातृ योजना होगी, या प्रधानमंत्री महिला शक्ति केंद्र स्कीम होगी, वन वन स्टॉप सेंटर होगी। ये तमाम जो स्कीमें भारत सरकार के द्वारा चलाई जाती हैं, ऑब्वियसली इनका एक पॉजिटिव इम्पैक्ट भी पड़ता है।
लेकिन एक जो हम देखते आ रहे हैं कि लिटरेसी रेट, इसके अलावा सेक्स रेशो भी हम देखें तो भारत के अंदर कुछ ज़्यादा सेक्स रेशो में इंप्रूवमेंट नहीं हुआ है। ये जो चीज़ें हैं वो बहुत ज़्यादा निराशाजनक हैं। क्या करना चाहिए? बेटर एजुकेशन अपॉर्चुनिटी, एक महिला को एजुकेशन देने का मतलब है पूरे परिवार को एजुकेशन देना। ये एक लाइन आपने सुनी होगी, ये वास्तव की बात है। अगर महिला के पास एजुकेशन आती है तो सेल्फ कॉन्फिडेंस होती है, महिला बाहर जाकर वो काम कर पाती है, डिसीजन मेकिंग में बेटर तरीके से डिसीजन ले पाती हैं, उनका एक लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस इंक्रीज हो जाता है। एजुकेशन पॉलिसी को ऐसे बनाना चाहिए कि जो गर्ल्स हैं, जो लड़कियां हैं, उनके राइट जो एजुकेशन को लेकर, उनके राइट जो discrimination with in education institution, इन सबको ध्यान में रखकर पॉलिसीज का निर्माण किया जाना चाहिए। साथ ही साथ ऐसी पॉलिसीज बनानी चाहिए जहां पर टारगेट करें यंग मैन और बॉयज को, ताकि वो पॉजिटिवली चेंज हो सके उनका attitude towards girls and women. Skilling and micro financing, women जो काम कर रही हैं उनको छोटे-छोटे लेवल के ऊपर लोन प्रोवाइड किया जाना चाहिए। ऑब्वियसली भारत सरकार के द्वारा ऐसे काम किए जाते हैं जहां पर जो महिलाएं हैं उनको कम ब्याज दर के ऊपर लोन प्रोवाइड करवाया जाता है, लेकिन छोटे-छोटे लेवल के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। साथ ही साथ ट्रेनिंग प्रोवाइड की जानी चाहिए महिलाओं को जो नॉन ट्रेडिशनल स्किल्स हैं, मार्केट डिमांड है उनके ऊपर, ताकि और ज़्यादा जॉब उनको मिल सके। और इसके अलावा क्रिएट करनी चाहिए पब्लिक और प्राइवेट सेक्टर के अंदर जॉब, खासकर वुमेन के लिए। ये सारी चीजें जो हैं उनके फाइनेंशियल, फाइनेंशियल एम्पावरमेंट के अंदर इंपॉर्टेंट है। वुमेन सेफ्टी के अंदर हम बात करें तो बहुत सारी स्कीम जो है वो चलाई जाती हैं भारत सरकार के द्वारा, तो इन सब स्कीम की अवेयरनेस वुमेन्स के तक पहुंचाई जाए। अब इनके अलावा वो क्या-क्या कर सकते हैं, जैसे अभी बहुत ज़्यादा एक बढ़िया स्टेप लिया गया, निर्भया पुलिस कोड के द्वारा पैनिक बटन जो है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया वुमेन सेफ्टी को लेकर, बहुत ज़्यादा जरूरत है। The sexual harassment of women at workplace prevention prohibition and redressal act 2013 है, जहां पर यह इंश्योर किया जाता है safe work place for women और उनकी रिस्पेक्ट, उनकी जो राइट्स हैं, equality ऑफ स्टेटस अपॉर्चुनिटी, उन सब चीजों का सही से ध्यान रखा जाता है इस एक्ट के द्वारा भी। अब specified section at lowest level of governance, देखिए ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। हम केवल ये नहीं कह सकते कि वुमेन को एम्पावरमेंट करना है तो आप जो टॉप इंस्टीट्यूशन है गवर्नमेंट के वहां पर सुधार करिए, नहीं। जैसे कि पार्लियामेंट की बात होगी, आप वहां पर सीट की बात कर रहे थे रिजर्वेशन के लिए वुमेन में, तो वो उसके अलावा आप जो एक बहुत लो लेवल होते हैं गवर्नेंस की, जहां से शुरुआत होती है, जैसे आंगनबाड़ी हो गई, तो वहां से शुरुआत करिए ना, वहां पर भी आप जो है वुमेन को एम्पावरमेंट करने के लिए, या फिर बेटी बचाओ बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ के अंदर, या फिर जो कन्या होती है, जो एक बच्ची का जन्म होता है, तो उनको लेकर आप कैसे वहां पर कोई स्कीम ला सकते हैं, तो वो भी बहुत अच्छी चीज है। फॉर एग्जाम्पल स्वागतम नंदिनी कटनी मध्य प्रदेश की एक स्कीम है जिसके अंदर एक किट दी जाती है बेबी गर्ल को, मतलब किसी जो कपल है उसकी अगर बेटी हुई है तो वहां पर लाडली लक्ष्मी स्कीम के तहत बेबी किट प्रोवाइड करवाई जाती है। इंसेंटिव जो एक तरीके से समझ लीजिए न्यू बॉर्न बेबी के लिए। इसके अलावा पंचकुला हरियाणा के अंदर नन्हे चिन्ह जो है एक स्कीम चलती है। इसके अंदर क्या होती है, जो आंगनवाड़ी वर्कर्स होते हैं वहां पर जो गर्ल्स हैं, जो बेबी गर्ल्स हैं, वहां पर क्या किया जाता है, उनके फुटप्रिंट लिए जाते हैं, साथ ही साथ एक चार्ट पेपर के ऊपर, साथ ही साथ जो उनकी मदर होती हैं उनके भी वहां पर आ, नेम लिखे जाते हैं और वहां पर उन आंगनबाड़ी वर्कर्स मतलब कि आंगनबाड़ी के अंदर उन चार्ट्स को लगाया जाता है। बहुत बढ़िया चीज़ है। इंसेंटिव इन education, देखिए education के अंदर भी इंसेंटिव अगर प्रोवाइड किया जाए महिलाओं को, बच्चियों को, तो इससे क्या होगा कि education में सुधार काफी ज्यादा आ जाएगा। तो ये सब चीजें की जानी चाहिए। साथ ही साथ विलेज जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं उनको भी अवार्ड्स दिए जाने, रिवॉर्ड दिए जाने चाहिए कि उन्होंने equal child child sex ratio जो है वो लाने में बहुत ज़्यादा हेल्प की। वो कैसे किया? क्योंकि उन्होंने महिलाओं तक, बच्चियों तक education प्रोवाइड की, इंफॉर्मेशन उन्होंने स्प्रेड की। तो ये सब चीज़ें की जानी चाहिए। इसके अलावा ई गवर्नेंस के ऊपर फोकस किया जाना चाहिए। ई गवर्नेंस कैसे कि भाई कितनी जो स्कॉलरशिप है महिलाओं के द्वारा, महिलाओं को दी जा रही है सेंटर के द्वारा या फिर वेरियस स्टेट्स गवर्नमेंट के द्वारा, ये तमाम चीज़ें जो हैं वो महिलाओं का स्टेटस इंप्रूवमेंट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेंगी। और यहाँ पर इंप्रूवमेंट इन बेसिक एमिनिटीज जो रूरल लेवल के ऊपर है, इनको अगर इंप्रूवमेंट किया जाए तो बहुत ज़्यादा हेल्प होगी वुमेन की। फॉर एग्जाम्पल की महिलाओं को काफ़ी दूर तक चलकर एक बहुत ज़्यादा एक हार्ड टास्क होता है पानी लाने का, फ्यूल वुड यानी कि लकड़ियां लाने का। तो आप एक काम करिए ना, उन तक क्लीन वाटर, एक नेचुरल गैस है वो उनके घर तक पहुंचाइए, जिससे ये जो लोड है वो कम हो सके। हम एक बात करते हैं वुमेन डेवलपमेंट की, हम ऐसी क्यों बात नहीं कर सकते वुमेन के द्वारा डेवलपमेंट? तो ये अगर ये सब चीजें हो पाएंगी तो देखिए भारत का विकास कैसे होता है। तो तमाम बातें थी जिनके ऊपर फोकस करने की बहुत ज्यादा जरूरत है। अभी एक रिपोर्ट आई जिस रिपोर्ट में बोला गया लगभग 132 साल लग जाएंगे जिस स्पीड से हमारे देश में वुमेन एम्पावरमेंट हो रहा है, 132 साल लग जाएंगे equality लाने के अंदर। तो ये एक रिपोर्ट थी। तो उम्मीद करता हूं कि जो वुमन का स्टेटस है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा और आपको भी ध्यान रखना चाहिए इन तमाम बातों का कि हम कहीं काम कर रहे हैं, अगर हमारे साथ में वुमेन है, कोई महिला है, या फिर हम कहीं पर भी अगर कोई education की बात करते हैं तो वहां पर किसी बच्ची को education कितनी मिल पा रही है, तो इन तमाम बातों का भी हमें भी ध्यान रखना चाहिए। हमें भी एक एक्टिव रोल प्ले करना होगा अपनी society के अंदर, वुमेन एम्पावरमेंट के अंदर भी। और इस चीज को कभी भी नेगेटिव चीज में नहीं लेके जाना। वुमेन एम्पावरमेंट की बात हो रही है तो सिर्फ और सिर्फ वो क्या वुमेन ही है, क्या मैन नहीं है? आप अगर society को ध्यान से देखते हैं तो आपको मिलेगा कि वुमेन के पास उतनी education नहीं हो पाती है जितनी एक पुरुष के पास है।
तो ये एक सच्चाई है, इसको एक्सेप्ट करना ही होगा। ऐसा नहीं है कि आप आंख बंद कर लेंगे तो सब चीजें ठीक हो जाएंगी, ऐसा बिल्कुल भी नहीं। तो उम्मीद करता हूं कि आज का टॉपिक आप लोगों को समझ में आया होगा। समझ में आया है तो बेशक वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, कुछ ज़्यादा ही पसंद आया गए हैं तो शेयर कर सकते हैं वीडियो को एज वेल एज चैनल को भी। पीडीएफ के लिए मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुका हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching.